नमश्कार मैं हुन अव्याई बात करते हैं बॉलवट की फिल्माक्ट रवेथुन चक्रवर्ती ने अपने करियर में दरजुनों हिट फिल्में की है एक वकपर बॉलवट में उनका सिक्का चलता था लेकिन मिथुन अपने कर्येड में भी ग्रेट फिल्मों में भी काम कर चुके हैं जिसके लिए उन्हें आकसर आलोचना का ही सामना गर पड़ता है मिथुन के बेचे नमाशी भी कह चुके हैं कि उनके पिता कुण प्रोजेक्स का हिस्सा नहीं बनना चाहि게 था क्योंकि वो उनके लाइक नहीं थे अब इसी मुद्दे पर मिसुन चक्रवर्ती के बेचे निमो का भी बयान सामने आया है मिमो ने पिता के बी ग्रेट फिल्मों में काम करने का फैसले का बचाफ किया उन्होंने एक इंटर्वियू में मिमो ने कहा है कि मेरे पिता ने जो भी किया अपने परिवार के फ्यूचर के लिए किया मिमो ने बताया कि उनकी मा मिथुन के अच्छे और बुरे दिनों की गवा रही है उन्होंने कहा कि फिल्म फ्लॉप होने के बाद उनके पिता हताश हो जाये करते थे कई चालेंजस के बावजूद उन्होंने कड़ी महनत की कई बार तो चार-चार शिफ्ट में काम किया गरते थे मिमो ने ये भी बताया कि मिथुन ही वानिटी व्यान के कॉंसेप्ट को ले कर आये थे मिमो ने कहा है कि मिथुन ने उन फिल्मों के लिए इसलिए काम किया ताकि परिवार का खयाल रख सके और उठी में होटल बिजनिस का सपोर्ट कर सके मिमो ने खुलासा किया है कि एक वक्त ऐसा भी था जब पिता यानी मिथुन के पास सोने की वि जगा नहीं थी क्योंकि उनके room mate ने उनको घर छोड़ने के लिए के है दिया था इस जरान मिथू ने एक gym का bathroom भी साफ किया था ताकि उन्हें इस्तिमाल करने की इजाधत मिल सके आपको बता दे कि मिथू ने साल 1976 में आई फिल्म मरिग्या से फिल्मों में कदम रखा अपने करियर में उन्हें सेकड़ो फिल्मों पर काम किया है और एक classic dancer उर्फ बी ग्रेट फिल्मों में भी काम किया है आज के लिए बस इतना ही धन्यवाद